सिक्स क्लास, गुड मॉर्निंग, सुप्रभातम। संस्कृत में हम अपना व्याकरण विषय पढ़ रहे हैं। जैसे आपको पता है, आजकल हम शब्द रूप पढ़ रहे हैं। अब हमारा शब्द रूप, हमने शब्द रूप में बालक शब्द पढ़े, राम शब्द पढ़ा आकारांत में, और फिर उसके बाद नपुंसकलिंग अकारांत पढ़े थे हम, फल शब्द और पुष्प शब्द। आज मैं आपको आकारांत स्त्रीलिंग, ठीक है, आकारांत स्त्रीलिंग में शब्द रूप बताऊंगी। आकारांत में आकारांत किसे कहते हैं पहले ये समझ दो। जैसे अकारांत में जिसके अंत में क्या आ रहा था, अ आ रहा था, वो क्या कहलाया हमारा अकारांत। अब आकारांत स्त्रीलिंग, ठीक है, तो आकारांत किसे कहते हैं? वे संज्ञा शब्द जिसके अंत में आकार अर्थात आ आता है, आ स्वर आता है, जिसके अंत में क्या आता है, आ सब स्वर आता है, तो वो क्या कहलाएगा हमारा आकारांत, ठीक है, वो क्या कहलाएगा आकारांत। शब्द रूप हमारे चलते हैं पुल्लिंग, नपुंसकलिंग, आकारांत स्त्रीलिंग, ईकारांत, इकारांत, ये सारे शब्द रूप चलते हैं। तो हम थोड़ा सा हम लोग पहले अकारांत पढ़ा, फिर नपुंसकलिंग पढ़ा, अब हम आकारांत पढ़ते हैं। तो देखते हैं कि आकारांत किसे कहते हैं। वे संज्ञा शब्द जिसके अंत में आकार अर्थात आ स्वर आता है, उसे हम क्या कहते हैं, आकारांत शब्द कहते हैं। अब आकारांत जैसे आ शब्द कैसे, जैसे लता शब्द है ना, लता शब्द, लता का अर्थ होता है बेल, ठीक है। तो लता शब्द है, जब हम लता का वर्ण विच्छेद करते हैं, एक एक वर्ण को लेते हैं, तो लता का ल प्लस अ प्लस त प्लस आ, लता। उच्चारण करो, लता का उच्चारण करो, घर में प्रैक्टिस करो थोड़ा देखने की कि कैसे आकारांत आ रहा है, कैसे आकारांत आ रहा है, है ना। लता आ रहा है, आ रहा है, नहीं आ रहा है, लता। तो जिस शब्द के पीछे, जिस शब्द के अंत में क्या आए, आकार आए, आकार आए अर्थात आ स्वर आए, वह क्या कहलाता है, आकारांत कहलाता है। तो हम यहाँ पे लता शब्द पढ़ते हैं, ये क्या है, आकारांत। बालिका शब्द क्या है, आकारांत। पहले आपको बालिका शब्द बताया जाएगा, फिर लता शब्द पढ़ेंगे, ठीक है। तो बालिका शब्द हमारा, जैसे बालिका शब्द है, बालिका में भी क्या आता है, आ आता है लास्ट में, है ना। बालिका, बालिका, बालिका आ रहा है, उच्चारण हमारी आ की मात्रा है, आ रहा है, बालिका अर्थात लड़की। अब हमारे जैसे बालक शब्द रूप चले, इसी प्रकार से हम क्या स्त्रीलिंग में आकारांत, वो तो हमारे क्या थे, आकारांत। अब हम क्या पढ़ रहे हैं, आकारांत, ठीक है, जिसके अंत में क्या आए, आई, जिसके अंत में क्या है? आ, ठीक है। तो शब्द रूप पढ़ने का तरीका आपको बताया बताया ना? जैसे बालक बालको बालकाः, बालकम बालको बालका, बालकेन बालकाभ्याम बालकै, बालकाय बालकाभ्याम बालकेभ्य, बालकात् बालकाभ्याम बालकेभ्य, बालकस्य बालकयोः बालकानां, बालके बालकयो बालकेषु। ये हमारे क्या थे? बालक शब्द। और ये क्या है हमारे आकारांत स्त्रीलिंग बालिका शब्द। अब इसमें क्या आता है? आकारांत इसके शब्द रूप क्या होते हैं? बदल जाते हैं थोड़ा सा, ठीक है, क्योंकि यहाँ आ है स्त्रीलिंग है, आए समझ में? तो शब्द रूप किस प्रकार से चलेंगे? बालिका बालिके बालिका, आया आया ना अंत में? बालिका बालिके बालिका, ये प्रथमा विभक्ति। द्वितीय बालिकाम बालिके बालिका, क्योंकि विसर्ग है, क्या है? विसर्ग है। इसे हम संस्कृत में क्या कहते हैं? विसर्ग। जो बिंदा लगे हैं वो क्या है? विसर्ग कहलाए, ठीक है। तो शब्द रूप प्रथमा क्या चला? बालिका बालिके बालिका। द्वितीय क्या चला? बालिकाम बालिके बालिका। तृतीय क्या चला? बालिकाया बालिकाभ्याम बालिका भी, आ भी आ रहा है ना, तो आ रहा है लास्ट में। बालिकाई बालिकाभ्याम बालिकाभ्य, बालिकाया बालिकाभ्याम बालिकाभ्य, ठीक है। बालिकायाः बालिकयोः बालिकानां, बालिकायां बालिकयोः बालिकासु, हे बालिके हे बालिके हे बालिकाः। अंत में क्या है? का का। तो ये हमारे क्या होते हैं? आकारांत स्त्रीलिंग, क्योंकि स्त्री है नहीं, तो ये क्या कहलाए हमारे? स्त्रीलिंग, ठीक है। जैसे बालिका शब्द क्या चले आपको बताया, इसी प्रकार जैसे हमारा बालक शब्द संबोधन तक चलता है तो ये हमें आकारांत आ जाता है, तो शब्द रूप क्या हो जाता है? थोड़ा सा बदल जाता है। लेकिन अगर हम एक शब्द रूप स्त्रीलिंग, एक शब्द रूप नपुंसकलिंग, एक आकारांत में याद कर लें, है ना, अकारांत आकारांत में याद करें, एक शब्द रूप हमें याद हो जाए तो हम सारे शब्द रूप को क्या कर सकते हैं? याद कर सकते हैं। ये थे हमारे बालिका शब्द। तरीका आपको बताया कैसे पढ़ते हैं, इसको भी आप क्या करोगे? व्याकरण की कॉपी में बालिका शब्द लिखोगे, ठीक है। अब हमारा लता शब्द जैसे है, लता शब्द है जैसे, तो लता शब्द जैसे हमने बालिका शब्द पढ़ा, अब हम लता शब्द भी वही जो हमारा क्या आता है लास्ट में आ आता है आकारांत, ठीक है। तो लता शब्द रूप पढ़ने का तरीका क्या है? लता आ रहा है, लते लता, फिर लता लते लताः, लताम लते लताः, लतयाः लताभ्याम लताभि, लतयै लताभ्याम लताभ्य, लताया लताभ्याम लताभ्य, लतायाः लतयोः लतानां, लतायां लतयोः लताशु, हे लते हे लते हे लताः। ये हमारे क्या हैं? लता शब्द के। ये भी क्या है? आकारांत। हमें बालिका शब्द रूप याद है तो हम लता शब्द भी रूप लिख सकते हैं, या हमें लता शब्द रूप याद है तो बालिका शब्द भी हम उसी के अनुसार कर सकते हैं। तो एक हमें, मैंने क्या बताया, एक हमें स्त्रीलिंग में याद होना चाहिए, एक हमें पुल्लिंग में याद होना चाहिए, एक हमें नपुंसकलिंग में याद होना चाहिए। ठीक है, तो ये हमारे क्या हो गए? आकारांत। पढ़ने का तरीका बताया आपको, लता लते लताः, लताम लते लताः, लतया लताभ्याम लताभि, लताये लताभ्याम लताभ्य, लतायाः लताभ्याम लताभ्य, लताया लतयो लतानाम, लतायाम लतयोः लताशु, हे लते हे लते हे लताः। ये हमारे क्या थे? आकारांत, जैसे बालिका शब्द बताए और लता शब्द दो थे। ठीक है, तो क्या करना है हमको, इनको अपनी व्याकरण में की कॉपी में लिखना है और याद करने की कोशिश करनी है रोज शब्द रूप। ठीक है, फिर हम जब पाठ पढ़ेंगे ना उस समय हमारे क्या आते हैं, शब्द रूप, धातु रूप, ये क्या आते हैं, काम आते हैं। ठीक है, अब मैं आपको, जैसे मैंने एक पुल्लिंग बता दिया अकारांत, अब एक स्त्रीलिंग बता दिया आकारांत, अब इसके बाद जो मैं बताऊंगी वो इकारांत होगा। शायद इकारांत बताने के बाद मैं आपको धातु रूप बताऊं, क्योंकि आपके सिलेबस में सिक्स में इतने ही काल में क्या होते हैं, शब्द रूप होते हैं। ठीक है, तो आप इसको अपनी कॉपी में करोगे और इसको याद करने की कोशिश करोगे, फिर आपके लिए इकारांत, फिर शब्द रूप आएगा, फिर धातु रूप, फिर आपसे क्या करेंगे, चैप्टर शुरू आपको कराए जाएंगे। ठीक है।